Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Learn English Grammar with Seema ma'am. आज हम पढ़ेंगे common errors in spoken English में Part 3 Adjectives. इसके पहले हम दो वीडियो में स्टडी कर चुके हैं किस तरह से कॉमन एरर्स को हमको फाइंड करना होता है। नाउन और प्रोनाउन से रिलेटेड एरर्स हम फाइंड कर चुके हैं और आज हम पढ़ेंगे एडजेक्टिव से रिलेटेड एरर्स को, किस तरह से Spoken में ये एरर्स होती हैं और इनको ध्यान में रखना है। देखिए रूल्स के माध्यम से हम समझ रहे हैं अभी तक, आगे भी इसी तरह समझेंगे। फर्स्ट रूल है adjectives superior, inferior, senior, junior, prior, anterior तथा पोस्टीरियर। इस तरह के एडजेक्टिव वर्ड्स के बाद में हमेशा टू लगाना होता है। टू का प्रयोग करना चाहिए, दन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। कॉमनली जिन लोगों को नहीं पता है वे इन सारे एडजेक्टिव वर्ड्स के बाद में देन यूज़ कर लेते हैं, जो कि अशुद्ध है। और इनके पहले मोर का यूज़ नहीं करना है, मच यूज़ करना है। जैसे more superior, more inferior, more senior, इस तरह से यूज़ नहीं होगा। Much superior, much inferior, much senior, much junior, much prior, इस तरह से यूज़ होगा। तो ये हमारा फर्स्ट रूल है, इसको ध्यान में रखेंगे। सेकेंड रूल है, शब्द परफेक्ट का कोई कंपेरेटिव या फिर सुपरलेटिव डिग्री नहीं होती है। ठीक है, तो परफेक्ट का आप ध्यान रखेंगे, कोई भी कंपेरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री में कोई फॉर्मेशन नहीं होगा। अगर ये वर्ड सेंटेंस में आता है तो ध्यान रखेंगे। ऐसे ही एडजेक्टिव्स जो आर्टिकल्स द से शुरू होते हैं और प्लूरल कॉमन नाउन के रूप में प्रयुक्त होते हैं, उनके अंत में एस नहीं लगाना है। तो जहाँ भी आर्टिकल्स द आते हो किसी एडजेक्टिव वर्ड के पहले, तो और यदि वो प्लूरल, प्लूरल कॉमन नाउन के रूप में हो तो उसमें हम एस नहीं लगाएंगे। फिर भले ही वो प्लूरल हो और कॉमन नाउन हो, फिर भी उसमें हमें एस नहीं लगाना है। अब जब एग्जाम्पल्स आएंगे आपके सामने तो आपको ये रूल अच्छे से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है एल्डर तथा एल्डेस्ट, ये व्यक्तियों के लिए और परिवार के सदस्यों के लिए ही यूज़ में आता है। ठीक है, वस्तुओं के लिए हम इसको यूज़ में नहीं करेंगे, लेंगे। नेक्स्ट रूल है, यहाँ देखिए ओल्डर और ओल्डेस्ट, ये दोनों ही वर्ड व्यक्तियों और वस्तुओं दोनों के लिए ही यूज़ करेंगे, और एल्डर और एल्डेस्ट ये केवल हम व्यक्तियों के लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट रूल है लेस परिणाम अथवा मात्रा का बोध कराता है और फियर हमेशा संख्या को बताता है। ठीक है, मेजरमेंट में लेस किसको बताएगा, परिणाम को या फिर मात्रा को, या कभी हमें रिजल्ट के बारे में बात करनी हो तो वहाँ पर लेस वर्ड यूज़ होगा। और फियर कहाँ यूज़ होगा, जहाँ पर हमको मेजरमेंट में संख्या बतानी हो। नेक्स्ट है होल से पहले द प्रयुक्त होता है और ऑल के अंत में आएगा। द आर्टिकल कहाँ यूज होगा? एक तो होल वर्ड के पहले आएगा और ऑल के बाद में आएगा, अंत में आएगा। इसी तरह नेक्स्ट है मेनी और सिंगुलर, ये दोनों Adjective वर्ड्स हैं, ठीक है। ऐसे इनको हम डिटर्मिनर्स में यूज करते हैं, मेनी अ, है ना। इसके बाद है फर्दर। फर्दर का यूज, अ, दूर बताने के लिए, फर्दर का अर्थ होता है दूर, और फार्दर बोलते हैं इसको, F A R T H E R, farther. Farther मतलब दूर और फर्दर मतलब अधिक या अतिरिक्त, फर्दर। देखिए ये सारे हमारे रूल्स थे। अब कुछ एग्जाम्पल्स हम समझते हैं इन सारे रूल्स को, इनका कैसे यूसेज है सेंटेंसेस में। फर्स्ट सेंटेंस देखिए, put few put few fuels on fire, आग में थोड़ा सा और फ्यूल डाल दो, है ना, पेट्रोल डाल दो। तो ये फ्यू फ्यूल्स जो है ये क्वांटिटी में रॉन्ग है, ये सेंटेंस रॉन्ग है। तो यहाँ पर हमें अप्लाई करना होगा लिटिल फ्यूल, ठीक है। Put a little fuel on the fire, this is the correct form. क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था फ्यू संख्या को बताता है, अब जो फ्यूल है उसको कोई हम काउंट नहीं कर सकते हैं संख्या के रूप में, तो वहाँ पर फिर फ्यू का यूज़ गलत होगा। आई थिंक आपको समझ आ रहा होगा। I am stronger than your older old brother. अभी मैंने आपको बताया था कि व्यक्तियों के लिए हमें क्या यूज़ करना है, एल्डर और एल्डेस्ट यूज़ करना है, ठीक है। तो I am stronger than your elder brother. It is much fine today, ये रॉन्ग है, यहाँ पर यूज होगा it is very fine today, आज बहुत अच्छा समय है। नेक्स्ट है from the two girls Krishna is old, दोनों लड़कियों में कृष्णा बड़ी है। तो यहाँ पर हमें किस तरह से यूज करना है, Krishna is older of the two girls, comparison है दो लड़कियों में, तो यहाँ पर कृष्णा इज ओल्डर आएगा, ठीक है, कंपेरेटिव डिग्री का वर्ड आएगा। तो ये इसका करेक्ट फॉर्मेशन है। नेक्स्ट देखते हैं, my pen is superior than yours, मेरा पेन तुम्हारे पेन से अच्छा है, इस तरह बताना है। तो my pen is superior to yours, मैंने फर्स्ट, अ, रूल में आपको बताया था कि सुपीरियर, इंफीरियर, प्रायर, इस तरह के वर्ड्स के बाद में देन यूज़ नहीं करना है, उसके बाद में हमें टू लगाना है। तो यहाँ पर करेक्ट फॉर्मेशन इसका होगा my pen is superior to yours, this is the correct formation. तो आगे से ध्यान रखेंगे, जब भी इस तरह के वर्ड्स आपके सामने आएंगे तो आप वहाँ पर इनके, इन एडजेक्टिव्स के बाद में देन यूज़ नहीं करेंगे, टू लगाएंगे। Next example, she only knows the truth, देखने में, सुनने में, पढ़ने में करेक्ट लग रहा है, लेकिन ये सेंटेंस रॉन्ग है। इसका करेक्ट फॉर्मेशन होगा she alone knows the truth, केवल सच्चाई उस, उस अकेले को ही पता है। इस तरह से she alone knows the truth, केवल वही सच्चाई जानती है। नेक्स्ट है is he friendly with you. ये फ्रेंडली जो है ये एडवर्ब है, ठीक है, तो ये रॉन्ग है, ये फॉर्मेशन रॉन्ग है। इसका करेक्ट फॉर्मेशन होगा is he on friendly terms with you, ठीक है, फ्रेंडली के बाद टर्म्स वर्ड यूज करना होगा हमें। This flowers smell sweetly, पढ़ने में ये सेंटेंस भी करेक्ट लग रहा है, लेकिन इसका करेक्ट फॉर्मेशन होगा this flowers smell sweet. Next है the gold is more heavier than silver, तो इस, ये भी रॉन्ग फॉर्मेशन है। इसके पहले मैंने आपको बताया था कि जब भी हेवियर, सुपीरियर, अ, प्रायर इस तरह के वर्ड आएंगे तो इनके पहले मोर नहीं लगाना है, हमें मच लगाना है। ये हम फर्स्ट रूल में ही पढ़ चुके हैं। तो इस, इस सेंटेंस का करेक्ट फॉर्मेशन होगा gold is much heavier than silver. This is the correct form of this sentence. Then I think आप लोगों को ये सारे रूल्स अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। मैं चाहती हूँ आप रूल्स को पहले अच्छी तरह से स्टडी कर लीजिए और उसके बाद में इन एग्जाम्पल्स को स्टडी करिए, तो आपको सारे रूल्स बहुत अच्छे से लर्न हो जाएंगे और याद भी हो जाएंगे। अगर आपने इसके पहले वाले दो वीडियोस मेरे नहीं देखे हैं जिनमें मैंने common errors, um, for nouns and pronouns बनाए हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस की लिंक डाल रही हूँ, वहाँ जाकर उन्हें भी देख लीजिए। अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। बहुत ही यूज़फुल वीडियोस हैं जो लोग Spoken के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं और जिन लोगों से कॉमन एरर्स हो जाती हैं, इन एरर्स को ध्यान में रखते हुए, अ, आप लोग Spoken की प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत हेल्पफुल होगा। Thanks for watching friends.